क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे शक्तिशाली Glue इतना ज्यादा powerful है कि जिस पे आप एक बार चिपक गए तो 10 लोग मिलकर भी आपको नहीं छुड़ा पाएंगे। तो आखिर ये Glue इतनी मजबूती से क्यों चिपकता है, चलो जानते हैं। बता दें कि सुपर Glue से बने हुए ह्यूमन ट्रैप को आज तक कोई भी इंसान पार नहीं कर पाया। जब भी कोई इंसान उस पर चलता है तो वो एक कदम भी नहीं चल पाता और गिर जाता है और इंसान के जूते कपड़े सभी इससे चिपक जाते हैं। और ये Glue इतना शक्तिशाली इसलिए होता है कि इसमें मौजूद एलिमेंट तुरंत चीजों से चिपक जाते हैं। और तो और ये एक ऐसा लिक्विड है कि जिस पर आप दौड़ते हो या उछलते हो तो ये ठोस जमीन जैसा लगता है, लेकिन जब इस लिक्विड को आप हाथ में लेंगे तो ये पानी जैसा लगेगा। इस लिक्विड का नाम ओब्लेक है। इस पर तेजी से मुक्का मारने पर इसके कण को अलग होने का मौका नहीं मिल पाता और धीरे से छूने से इसके कण आराम से अलग हो जाते हैं। क्या आप जानते हैं चाइना ने टेक्नोलॉजी में जापान जैसे देशों को भी पीछे छोड़ दिया है, क्योंकि जहां पर भारत और दूसरे देशों में खेती का काम इंसान करते हैं, वही चाइना में ये काम रोबोट द्वारा किया जाता है। जितना काम इंसान एक दिन में करता है उतना काम ये रोबोट एक घंटे में कर देता है, वह भी बिना थके और बिना रुके। और तो और चाइना में आपको पहाड़ चढ़ने के लिए भी बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ के पहाड़ों पर अपने आप ऊपर चढ़ने वाली सीढ़ियां लगाई गई हैं। क्या आप जानते हो पार्क में लगे हुए सुंदर सुंदर पौधे को कुछ इस तरह से काटा जाता है? जब लोग इसको पहली बार देखते हैं तो सोचते हैं इनको गोल और चौकोर आकार में कैसे उगाया जाता है, लेकिन पहले पेड़ के पत्तों के बड़े होने का इंतजार करते हैं। जब ये बड़े हो जाते हैं तब एक मशीन की मदद से इसको अलग अलग आकार में काटा जाता है, लेकिन इस काम को करने के लिए एक एक्सपर्ट इंसान की जरूरत पड़ती है। और तो और आजकल एक बड़े पेड़ को ऐसी चैन की मदद से भी काटा जाता है। बता दें कि ये कोई साधारण चेन नहीं, लेकिन इसके आगे नुकीले कांटे लगे होते हैं जिसे आराम से पेड़ को काट दिया जाता है। क्या आप जानते हो पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइड होने से कई बार गाड़ियां बड़े बड़े पत्थरों के नीचे पूरी तरह से दब जाती हैं। कई बार तो ये लैंडस्लाइड पूरी की पूरी सड़क को उखाड़कर अपने साथ ले जाती है। तो पहाड़ों पर लैंडस्लाइड क्यों होता है, चलो जानते हैं। इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण वनों की कटाई को माना जाता है। पहाड़ी इलाकों में जब सुरंग या सड़कें बनाई जाती है तब बड़ी मात्रा में पेड़ों को काटा जाता है, जिससे मिट्टी की पकड़ ढीली पड़ जाती है और जगह जगह पर सड़कें धंसने लग जाती है। दूसरी तरफ पहाड़ी इलाकों में सड़क के किनारे खड़ी चट्टान होती है, जिसे हल्का भूकंप आने पर पत्थर लगातार सड़कों पर गिरते रहते हैं। क्या आप जानते हैं दुनिया के तीन सबसे गंदे शहर कौन से हैं? ये शहर इतने गंदे हैं कि यहाँ पर कूड़े के बड़े बड़े पहाड़ दिखते हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है भारत का दिल्ली शहर। यहाँ पर कूड़े के तीन विशालकाय पहाड़ खड़े हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये कूड़े के पहाड़ की ऊंचाई कुतुब मीनार की ऊंचाई से बराबर पहुंच चुकी है और यहाँ पर 190 लाख टन कूड़ा स्टोर है। दूसरे नंबर पर आता है पाकिस्तान का लाहौर शहर। यहाँ पर इतना प्रदूषण है कि लोग ठीक से श्वास भी नहीं ले पाते। वही पहले नंबर पर है चाइना का होतान शहर। यहाँ पर हर दिन लाखों टन प्लास्टिक को समुद्र में फेंका जाता है और यहाँ के होतान शहर में कचरे के कारण लोग घर से बाहर भी नहीं निकलते।